नमस्कार दोस्तों, मैं पवन आपका मेरे चैनल Techy Pawan में स्वागत करता हूं। कृपया Techy Pawan चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लाइक करें। आइए आज के टॉपिक पर चलते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है deficient demand and deflationary gap, न्यून मांग व अवस्फीतिकारी अंतराल। तो आइए देखते हैं। न्यून मांग Deficient Demand, जब अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार के स्तर के अनुरूप समग्र मांग समग्र पूर्ति से कम हो तब ही उसे हम न्यून मांग की स्थिति कहते हैं। जब AD less than AS हो पूर्ण रोजगार के स्तर के अनुरूप, तब हम उसे न्यून मांग की स्थिति मानते हैं। चित्र में ई बिंदु AS बराबर AD है, जो कि पूर्ण रोजगार का स्तर है, हमने मान लिया है। AD C plus I है। अब हमने माना कि माना उपभोग में कमी होती है, जिससे AD नीचे गिरकर AD one C minus delta C plus I बन जाता है। यहाँ चित्र में E one बिंदु अल्प रोजगार का संतुलन बिंदु है, जो कि पूर्ण रोजगार से पहले ही AD one ने AS को काट काट दिया है, इस कारण से उत्पन्न हुआ है। चित्र में EG न्यून मांग है, क्योंकि इसी मांग के कारण हमें पूर्ण रोजगार प्राप्त नहीं हो रहा है, इसलिए इतनी मांग की कमी है EG के बराबर। यदि इतनी EG मांग हो जाए अर्थव्यवस्था में तो हम वापस से पूर्ण रोजगार के स्तर पर पहुंच सकते हैं। तालिका में भी आप देख सकते हैं कि Y बराबर हमने माना है जीरो दस बीस तीस, दस का पाड़ा लिया है, साठ के स्तर को हमने YF पूर्ण रोजगार का स्तर माना है। चूंकि Y बराबर AS होता है इसलिए AS की टेबल और Y की टेबल सेम है। फिर AD हमने लिया है तीस पैंतीस और पाँच के पाड़े में लिया है, और एंड में हमने संतुलन दिखाया है AD बराबर AS साठ साठ। तो यह है पूर्ण रोजगार का संतुलन स्तर साठ बराबर साठ पे, जब आय का स्तर साठ है। अब हमने माना कि समग्र मांग AD AD से बढ़कर AD1 हो जाती है, तो हम सॉरी कमी हो जाती है, तो हम AD को कम कर देते हैं, दस कम कर देते हैं, माइनस दस कर देते हैं, तो हर जगह दस कम करेंगे तो नई AD के वन क्या हो गई, बीस पच्चीस तीस पैंतीस चालीस पैंतालीस पचास। आप देख सकते हैं कि अब पूर्ण रोजगार के स्तर के अनुरूप समग्र मांग साठ की तुलना में घटकर अब पचास हो गई है, जिसके कारण अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार के स्तर पर अब संतुलन नहीं हो पा रहा है। इसे ही न्यून मांग की स्थिति कहते हैं। और यहाँ न्यून मांग की स्थिति कितनी है, दस के बराबर। अब इसका परिणाम देखते हैं। न्यून मांग के कारण उत्पादकों के पास अवांछित स्टॉक बिना बिका माल रह जाएगा। क्यों? क्योंकि जब मांग ही नहीं होगी तो लोग खरीदेंगे नहीं सामान, सामान नहीं खरीदेंगे तो अर्थव्यवस्था में स्टॉक पड़ा रह जाएगा जो उत्पादन हुआ हुआ था, जिसके कारण उत्पादक क्या करेगा, अगली अवधि में उत्पादन घटाएगा। उत्पादन घटेगा तो क्या होगा, रोजगार घटेगा, रोजगार घटेगा तो राष्ट्रीय आय भी घटेगी, जिससे कि अर्थव्यवस्था अल्प रोजगार के संतुलन के स्तर पर आ जाएगी पूर्ण रोजगार से घटकर।
उत्पादन में कमी हो जाएगी और अर्थव्यवस्था में निम्न स्तरीय संतुलन जाल उत्पन्न हो जाएगा। अब इसके समाधान देखते हैं। नंबर वन, जिन उपायों के कारण न्यून मांग होती है उन तत्वों को अगर बढ़ा दिया जाए तो न्यून मांग दूर हो जाएगी और वापस से संतुलन पूर्ण रोजगार के स्तर पर आ जाएगा। तो ऐसी स्थिति में न्यून मांग को समाप्त करने के लिए हम पहला मौद्रिक नीति अपना सकते हैं जिसे Reserve Bank of India use करता है, और दूसरा हम राजकोषीय उपाय अपना सकते हैं जिसे सरकार अपनाती है। मौद्रिक नीति के तहत RBI CRR, LRR, SLR, bank rate, repo rate, reverse repo rate सबको घटा सकता है और खुले बाजार में एनएससी बेच सकता है, जिससे बाजार में पैसे की उपलब्धता बढ़ेगी और जिसके परिणाम स्वरूप समग्र मांग बढ़ेगी और फिर वापस से पूर्ण रोजगार की स्थिति आ जाएगी। राजकोषीय उपायों के अंतर्गत आय विधि में सरकार को कर घटाना चाहिए, जिससे लोगों की क्रय शक्ति बढ़ेगी और वो उपभोग को बढ़ाएंगे, जिससे समग्र मांग बढ़ेगी और वापस से पूर्ण रोजगार का स्तर प्राप्त हो जाएगा। व्यय विधि के अंतर्गत सरकार को अपना सार्वजनिक व्यय बढ़ाना चाहिए, बाजार में पैसा पहुंचेगा, समग्र मांग एडी बढ़ेगी एवं पुनः पूर्ण रोजगार का संतुलन स्तर आ जाएगा। पुनः आप चित्र में देख सकते हैं, ई बिंदु फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम है, पूर्ण रोजगार संतुलन है, जबकि ई वन बिंदु अंडर एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम अपूर्ण रोजगार संतुलन है। E B area deflationary gap है जो कि न्यून मांग के कारण उत्पन्न हुआ है। न्यून मांग के कारण अवस्फीतिकारी अंतराल का जन्म होता है। अवस्फीतिकारी अंतराल क्या होता है? जब समग्र मांग समग्र पूर्ति से कम हो पूर्ण रोजगार के स्तर के अनुरूप, तब न्यून मांग उत्पन्न होती है, जिससे उत्पादन, आय एवं रोजगार में कमी होती है। इसे ही deflationary gap कहा जाता है। Thank you.